Dhyeya TV पर आप सुन रहे हैं news this our और हम बात करेंगे भारत के मौसम विभाग द्वारा पूर्वोत्तर भारत के लिए जारी किए गए ऑरेंज अलर्ट की, जो बारिश से संबंधित है। और हम जानेंगे कि yellow alert, green alert, orange alert, red alert ये सब क्या होता है, यानी जो चार कलर कोडेड वार्निंग सिस्टम है रेन के संदर्भ में वो जानेंगे। और इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि बारिश की मात्रा के हिसाब से बारिश के प्रकार का निर्धारण कैसे होता है। भारत के मौसम विभाग ने हाल ही में पूर्वी और उत्तर पूर्वी भारत में भारी बारिश यानी हैवी रेन और असम, मेघालय, बिहार और पश्चिम बंगाल के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का कहना है कि बंगाल की खाड़ी से चलने वाली आर्द्र हवाएं यानी मॉइस्ट विंड्स अगले कुछ दिनों तक पूर्वोत्तर भारत और पूर्वी भारत को प्रभावित करेंगी, जिससे भारी बारिश होगी। इससे बिहार और असम में गंभीर बाढ़ का खतरा भी सामने आ सकता है। अब हम जानते हैं क्या है बारिश से जुड़ा ग्रीन, येलो, ऑरेंज और रेडअलर्ट। भारत का मौसम विभाग भारत में बारिश से जुड़े अलर्ट्स को चार कलर कोडेड वार्निंग सिस्टम के रूप में दर्शाता है। ये हैं green alert, yellow alert, orange alert और रेडअलर्ट। यहाँ ग्रीन अलर्ट का मतलब है हल्की बारिश यानी लाइट रेन, जिसके लिए कोई चेतावनी नहीं दी जाती है। दूसरे शब्दों में अथॉरिटीज़ को कोई भी एक्शन लेने की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती है। येलो अलर्ट का मतलब है मॉडरेट बारिश, जिस पर निगाह रखी जाती है यानी वॉच, और अथॉरिटीज़ को स्थिति के मद्देनज़र अपडेट रहने को कहा जाता है। तीसरा है ऑरेंज अलर्ट, जिसका मतलब है भारी से बहुत भारी बारिश यानी heavy to very heavy rain, और इसमें सामना करने के लिए तैयार रहने का अलर्ट जारी होता है, प्रिपेयर्ड रहने का अलर्ट किया जाता है। और इसके बाद आता है रेडअलर्ट। रेडअलर्ट जारी करने का मतलब है भारी बारिश से बहुत भारी बारिश यानी very heavy to extremely heavy rain, जिससे बचाव के लिए अथॉरिटीज़ को एक्शन लेने के लिए अलर्ट जारी किया जाता है। अब हम अंत में जानते हैं कि बारिश की मात्रा के हिसाब से बारिश के प्रकार का निर्धारण कैसे होता है। भारत के मौसम विभाग के अनुसार 15.6 मिलीमीटर से 64.4 मिलीमीटर की बारिश को मॉडरेट रेन कहा जाता है, जबकि 64.5 मिलीमीटर से 115.5 मिलीमीटर तक की बारिश को भारी बारिश यानी हैवी रेन कहा जाता है। वहीं 115.6 मिलीमीटर से 204.4 मिलीमीटर बारिश को वेरी हैवी रेन कहा जाता है और 204.5 मिलीमीटर से ऊपर की बारिश को एक्सट्रीमली हैवी रेन कहा जाता है।
अब बारी है आज के सवाल की। भारत के मौसम विभाग द्वारा जारी येलो अलर्ट में बारिश की मात्रा कितनी होती है? आपके ऑप्शंस हैं ए 15.6 मिलीमीटर से 64.4 मिलीमीटर, बी 64.4 मिलीमीटर से 115.5 मिलीमीटर, सी 115.6 मिलीमीटर से 204.4 मिलीमीटर या फिर डी 204.4 मिलीमीटर से ऊपर। आप अपने उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।